नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका चौते HTML टुटोरल में हिंदी में मेरा नाम है गौरभ और इस टुटोरल में मैं आपको nesting और attributes के बारे में बताऊँगा तो आएगे सबसे पहले nesting के बारे में जानते हैं Nesting का मतलब होता है किसी भी एक element के अंदर दूसरे element को insert करना जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने paragraph element इस्तमाल किया है P का opening tag और यहाँ पर आप P का closing tag भी देख सकते हैं यानि कि यह पूरा element है जिसे हम paragraph element कहते हैं और मैंने इसके अंदर दो elements insert करे हैं जो कि देख सकते हैं आप यहाँ पर bold element और यहाँ पर italics element भी यानि कि किसी भी element के अंदर मैं दूसरा element डाल दूँगा तो वो element nested कहलाएगा यहाँ पर जो bold element है और जो italics element है वो nested है paragraph element के अंदर तो यहाँ पर paragraph element जो है वो parent element कहलाएगा और जो bold और italics element है वो child element या फिर nested element कहला सकते है अब बात करते है attributes के बारे में attributes क्या होते है attributes हमारे element के बारे में इसके अंदर जो हमारा जो भी हम insert करते है element के अंदर उसके बारे में additional information प्रोवाइट करता है मतलब हम एक command दे चुके है computer को कि animals को heading बनाओ अब attribute उसकी और additional information देगा कि animals का font कैसा होगा या फिर उसे हमें align कहां करना है यह काम होता है attributes का तो आईए attributes इस्तमाल करके देखते है attributes के आपको कुछ नहीं करना है आपको सीधा h1 में जाना है space करना है और लिखना है align is equal to center अब आप देख रहे हैं कि align is equal to center animals की additional information दे रहा है कि animals को हमें कहां रखना है बीच में तो यही काम होता है attributes का और यही केबल एक attribute नहीं है ऐसे और भी कैसा attributes है जो कि आने वाले tutorials में आपको समझाऊँगा अब मैं इसको save पर click करूँगा और यहां पर जब मैं refresh करूँगा तो यह animals है अगर आपको याद हो तो पिष्टी ट्रोल में हमने यह webpage तियार किया था तो आज हमें से और modify कर रहे है तो animals जैसी के आप देख सकते हैं center में आ चुका है अब ऐसे ही अगर मैं इस paragraph को लाना चाहता हूँ तो same करना होगा paragraph tag के अंदर मैं space करूँगा align is equal to center और मैं आपको दुबारा याद दिनाना चाहता हूँ कि आप किसी भी font के इस्तमाल कर सकते हैं चाहे वो छोटा हो बड़ा हो because html जो है वो font पे depend नहीं करता चाहे आप upper case use करें lower case use करें कोई problem नहीं है save क्लिक करूँगा और refresh करूँगा तो आप देख सकते हैं paragraph भी center आशुगा है तो आप जायद थोड़ा बहतर लग रहा है पिछली बार से तो ये था attributes nesting और उनका इस्तमाल तो आशा करता हूँ आपको ये ट्रोल पसंद आया आपको अगर ये वीडियो पसंद आया आप इसे like कर सकते है आप मेरे चैनल को subscribe कर सकते है मेरे चैनल का नाम है computer freaks और अगले ट्रोल्स का वेट करिए धन्यवाद